OC, समुंदर में एक ऐसा फिजीव पाये जाता है जिसके पास तिन दील और उसका जो ब्लड होता है वो भूलू किलर का होता है और उसके पास 9 दिमाग होते है इस समुंदरी जीव का नाम ऑ्टोपस फैक meditate व्योजी लैंड में एक एसा जगा है । जगा का नाम इतना लंबा है दुनिए के सबसे लंबा नाम वाला जगा न्युजी लैंड में ही ह। और उस ऊसनाम में कुल 85 लेटर है जो इस तरह है जिसका नाम यह है तौमात आफका पना में आपlusive कला पर सबसे लंबे स्थान का नाम होने का विश्व रिकॉर्ड बनाया है प्रक्त नमर टी करंट दो तरह के होते हैं एक करंट होता है जिसे अगर हाथ से छूते हैं तो हमें कोई जटका नहीं लगेगा और दूसरा जिसे छूने पर काफी जोर का लगता है तो यहां से यह हैं कि अगर जिस करंट को छूने का बाद जो जटका महसूस होता है उस करंट को रियल में एसी करंट बोला जाता है और जिसे छूने पर कोई जटका नहीं लगता उसे डीसी करंट बोला जाता है तो यह सी करंट से जल रहे बल्ब के सामने अगर आप अपने मोबाइल के कैमरा को करके देखते हैं तो आपको काफ़ी तेजी से जलता भुजता आपको दिखेगा लेकिन alone करके तो यहीं DC Girerгляд से जल रहे बल्ब को जैसे कि हो गया iOS Commerce बैटरी से जल रहे बल्ब को अगर आप आब देखते है कैमरा ऊंदर करके तू वह कंट्नियू जलता हुद दिखेगा वह बडर्ता बुच्छता थे अपार इस लिए होता है कि प्यार से फुगु नाम से भी बुलाती है यह मचली इतना जहरीली होती है कि अगर कोई से गलती से खा ले तो उसकी मौत निश्चित है अब इस मचली की खौप का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं एक बार जपान के गामा गोरी नाम के सहर में फुगु मचली के पांच प कर दिया गया था और वह के प्रसास लाउड़ स्पिकर से यह अनौंस कर रहा था कि उस मचली को खाने से बचें जो भी उस मचली को ले गया है उस मचली को न खाए यह ऐसी चतावनी दी जा रही थी उस सहर में वहाँ पास उन परसासनों को तो तीन पैकेट मिल गया था लेकिन बाकी के दो पैकेट उसे नहीं मिला था और इस फुग्गु मचली को पुरी दुनिया में सबसे जादा जहरीली होने का दावा किया जाता है इस मचली को खाने के लिए काफी एक्सपर्ट फिसमेकर से ही खो तो वो उसी में दिन भर लगा दिया करता था उसे लोहा से चिपका कर या फिर दो चुम्बक अगर होते थे तो उसे आपस में आमने सामने रखकर उसे खीचने या फिर धक्का देने का काम करते थे या फिर उसे रसी में बांद कर और गली या महला में खीचा करते थे य हम चुम्बक के बारे में इसलिए बता रहे हैं कि आज हम आपको चुम्बक बनाना सिखाएंगे चुम्बक बनाना काफी इजी है आपको बस एक बड़ा सा तार लेना है और एक पतला सा छोटा रड लेना है या तो आप एक काटी ले सकते हैं तो काटी ही सही है काटी एक ले देंगे और उसी काटी में बरबर तरीके से उचिन लेट देंगे और लपेटने का बात जो तार का दोनों भच जाएगा उस दोनों थोर को बै्टरी के पलस और माइनस में जोड़ना और बैटरी अगर बड़ा है कम समय में आपको एक चुम्बक बनके मिल जाएगा अगर आपके पास छोटा बैटरी है तो आपको ज्यादा समय लगेगा लेकिन आपको बनके मिल जाएगा तो इसे कुछ देर तक 15 मिनिट या 10 मिनिट या अपने समय से आप देख सकते हैं कि कि इतना देर में यह बन गया है चुम्बक वह देखने के बाद अब आपको उससे निकाल कर और बस चुम्बक के तरह से इस्तवाल करना है झाल करना है